नमस्कार जय हैं दोस्तों, आप सभी लोगों को बहुत-बहुत स्वागत है ताबर तोड़ी स्टुडियर संटर में दोस्तों आज हम आप सभी के बीज एक बहुत ही बड़ी अनॉसमेंट लेकर आए हुए है बेसिकली क्या होता है, बच्चों की इंगलिस की प्रोलम बहुत ज़ादा होती है उन्हें इंगलिस से बहुत ज़ादा डर लगता है तो आप डरने की कोई हो सकता नहीं है क्योंकि फैको सर आ चुके है ग्रामर के हर एक टोपिक को बहुत ही बहतरीन अंदाज में फोड़ेंगे तो दोस्तों आज की अनॉसमेंट यहा है कि इंगलिस ग्रामर की जो कलास है रोज सुबा चार अप्रेल से इंगलिस ग्रामर की जो कलास चलेगी हमारी रोज एक लक्चर सुबा साथ बज़े आएगा इसमें हम कंप्लीट ग्रामर को पढ़ाने वाले हैं जीरो टो हीरो एंड बैसिक टो एडवांस हर एक टोपिक को बहुत ही बहतरीन तरह से पढ़ाये जाएगा तो दोस्तों इस ग्रामर में हम क्या-क्या कवरप करने वाले हैं वो जरा से आप सभी लोगों को दिखा देता हूँ तो दोस्तों सबसे पहले हम ग्रामर की जब शुरुआत होती है तो part of speech से होती है होती तो है लेटर से लेकिन हमें उम्मीद है कि आप सभी लोगों को लेटर आता होगा यानि कि A, B, C, D ये सब तो आता ही होगा तो हम part of speech से शुरुआत करेंगे सबसे पहले हम noun को पढ़ाएंगे उसके बाद pronoun को, फिर adjective को, और फिर verb को, फिर ad verb, फिर preposition, फिर conjunction and interjection उसके बाद दोस्तों जब ये सब सारे चीजों को हम पढ़ा देंगे तो one short revision with a trick ट्रिक के साथ एक ही वीडियो में हम पूरे part of speech को revision कराएंगे बहुत ही बहतरीन अंदाज में 20 मिनट की class होगी उसमें पूरा part of speech को finish कर देंगे, उसके बाद part of speech जब हमारी खतम हो जाएगी तो फिर हम tense की सुरुवात करेंगे, सबसे पहले tense कितने परकार के होते हैं basic information जो होती है, वो देंगे, जैसे कि tense तीन परकार के होते है present tense, past tense, future tense, वर्थमान काल, भूद काल, भविसकाल अब जैसे कि present tense भी चार परकार के होते हैं present indefinite tense, present continuous tense, present perfect tense, present perfect continuous tense इसी परकार past में भी past indefinite tense, past continuous tense, past perfect tense, past perfect continuous tense और फिर future में भी इसी परकार है, future indefinite tense, future continuous tense, future perfect tense, future perfect continuous tense और जब यह पूरे tense complete हो जाएगा, तो उसके बाद हम one short revision with a trick जी हाँ दोस्तों हम tense का भी one short revision and trick के साथ देखेंगे, 20 minute के यह भी lecture होगा और बहतरीन अंदाज में 20 minute में पूरे tense को हम खतम कर देंगे लेकिन उसके लिए एक बार हमें इसकी basic जानकारी होनी चाहिए पूरे tense की और जब यह दोनों topic हम खतम कर देंगे, तो उसके बाद कुछ और other rule आ जाते हैं जैसा कि use of करके, use of it, it का परियोग कहां पे होता है, use of there, there का परियोग कहां पे होता है use of if, if का परियोग कहां पे होता है, इसी प्रकार से use of unless, use of until, use of article, and and the यह बहुत most most important topic है, इसे भी हम पढ़ाएंगे और फिर आखरी में हम use of models models को पढ़ाएंगे जैसे कि can, could, may, might, यह सारे models होगे, पूरे हम model को discussion करेंगे और जब यह सारे topic खतम हो जाएंगे, तो उसके बाद अगर अच्छा response रहा हमारे वीडियोज पर, तो हम active and passive voice भी पढ़ाएंगे passive voice भी पढ़ाएंगे, और direct and direct and indirect यह दोनों most important topic को फिर उसके बाद हम शुरुआत करेंगे तो दोस्तों अगर आपको भी grammar का बाद साब अनना है, तो daily सुबा 7 बज़े morning में चार अप्रेल से, रोज एक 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 वीडियो डाली जाएगी, आप सभी लोग आकर इसे वर्स करना और बहुत ही बहतनी तरह से पढ़ना, अधिकतर जो हमारी वीडियोज होगी, one sort होगी, जैसे कि नाउन है, तो नाउन को एक ही वीडियो में हम खलास करने की परियास कि इसी परियास करेंगी, कि जितने भी टोपिक हैं, एक एक वीडियो में हम खतम कर दे चाहे हो, 30 मिनट की वीडियो हो जाए, या 45 मिनट की, आपको बहुत ही धैरी पूर्बक, आपको पढ़ना है, मन लगा कर पढ़ना है, तो दोस्तों भूलना है, चार अप्रेल, मौर्न में साथ बजए, आप सभी लोग हमाई चैनल को विजिट करना, और बहतरीन अंदाज में लेक्चर को देखना, सो मिलता है, चार तारीकों तब तक के लिए, जैहिन,